हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। BPSC Current Affairs सीरीज में जो 2024 में सेवनटीन्थ यानी सत्तरवा सेवेंटीथ बीपीएससी होने वाला, उसमें Current Affairs सीरीज में आज दो थीम डिस्कस करेंगे, Eggshell skull rule और SMART torpedo system. Egg shell यानी अंडे के छिलके की खोपड़ी नियम, इसको हिंदी में बोलिए, और यह है SMART torpedo system, supersonic wave से पानी के नीचे चलता है। क्लियर, ये दोनों अभी हम डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है आपके Current Affairs बीपीएससी के लिए। चलिए, हुआ क्या कि Supreme Court ने 23 अप्रैल 2024 को एक फैसले में जो कंपनसेशन था उस कंपनसेशन को 5 लाख रुपया यानी मुआवजा के राशि के 5 लाख रुपया देने का आदेश दिया, जो district consumer forum ने पहले दे दिया था, उसको बहाल किया। लेकिन इस केस में Eggshell skull principle rule नहीं लगाया। अब यहाँ पे कई चीज समझना पड़ेगा। सबसे पहले समझना पड़ेगा कि केस क्या है, उसके बाद में समझना पड़ेगा कि Eggshell skull rule या लीगल प्रिंसिपल क्या है, उसके बाद में समझना पड़ेगा कि कंपनसेशन वाला मामला क्या है। यहाँ पे यही है कि राज्य और केंद्रीय उपभोक्ता अदालत ने जो मुआवजा तय किया था केस में, उस मुआवजा को बढ़ा के इन्होंने 5 लाख कर दिया Supreme Court, लेकिन यह इस Eggshell skull rule नहीं लगाया। क्लियर, तो यहाँ पे सबसे पहले हम समझेंगे कि Eggshell skull rule होता क्या है, यानी अंडे के छिलके की खोपड़ी नियम क्या होता है। चलिए, या इसका ओरिजिन आप अठारह सौ इक्यानवे में यूएस में हुआ, पहली बार वहीं पे इस प्रिंसिपल को लाया गया। एक्चुअली सिविल केस में यह लागू होता है। यह जो बच्चा था पुटने और एना में बॉसबर्ग, इन्होंने एक लात मारे इनके पिंडली पे, अभी यह जिंदगी भर के लिए लंगड़ा हो गए। क्यों? चूंकि इनको पहले से इस पिंडली में एक प्रॉब्लम था। हालांकि इनके एक लात एक किक मारने से कोई आदमी लंगड़ा नहीं हो जाता, लेकिन चूंकि इनको पहले से प्रॉब्लम था इसलिए इनके एक किक से यह लंगड़ा हो गया। क्लियर, तो इसी प्रिंसिपल के यानी पहले से इस विक्टिम में कुछ ऐसा प्रॉब्लम था जिसके कारण यह लंगड़ा हुए, न कि इनके मारने से लंगड़ा हुए। क्लियर, तो Eggshell skull rule क्या होता है? Eggshell skull rule यहां लगने के बाद में क्या होगा, इनका कंपनसेशन बढ़ जाएगा, यानी अंडे के छिलके के खोपड़ी का अधिनियम, यानी खोपड़ी अंडे के छिलके को थोड़ा सा कोई मार दिया तो माथा भड़क जाएगा, इस तरह से है। तो उस समय यह रूल लागू हुआ, उस समय से यह रूल सबसे पहला आया अठारह सौ इक्यानवे में। आ रहा बात समझ में? यानी अब Eggshell skull rule क्या होता है समझिए। Eggshell skull rule यह common law principle है जो सिविल लिटिगेशन शुरू में बताया है, या एक सामान्य कानूनी सिद्धांत है जो या सिविल लिटिगेशन में लगता है, क्रिमिनल लॉ में नहीं लगता है ना। उसमें क्या होता है कि ऑफेंडर जो है वह लायबल होते हैं सारे इंजरी के लिए, जैसे आप पुटनी लायबल होंगे उनके लंगड़ा होने के लिए, जबकि वह उनका कोई पिकुलियर कंडीशन के कारण वह लंगड़ा हुए, इनके मारने के कारण नहीं लंगड़ा है। यानी अपराधी उन सभी चोटों के लिए उत्तरदायी होगा जो घायल व्यक्ति के विशिष्ट परिस्थिति स्थिति यानी पिकुलियर कंडीशन के कारण हुआ है, जो उनको पता नहीं था, पुतने को पता नहीं है, यह जो उनको पता नहीं होता है कि उनको पहले से प्रॉब्लम है, हम लात से मारेंगे ये जिंदगी भर के लिए लंगड़ा हो जाएंगे। इसको बोलते हैं Eggshell skull rule. क्लियर। अब हम आते हैं कि Supreme Court वाला केस क्या है। देखिए हुआ क्या कि 2005 में एक लेडीज का नाम है Jyoti Devi, वो अपेंडिक्स का ऑपरेशन कराने पहुंची हिमाचल प्रदेश के एक हॉस्पिटल जो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। अपेंडिक्स का ऑपरेशन हो गया, उसके बाद में ऑपरेशन के बाद में उनके पेट में <clears throat> 2.5 cm का नीडल छोड़ दिया इस यहाँ के डॉक्टर ने, मंडी के डॉक्टर ने। बाद में उनको बहुत पीड़ा वगैरह होने लगा। बाद में post graduate institute of medical science Chandigarh में उन्होंने दिखाया तो डॉक्टर ने पाया कि उनके पेट में 2.5 cm का नीडल छोड़ दिया गया, इस या इस हॉस्पिटल के डॉक्टर ने छोड़ दिया गया था। क्लियर, यह केस है। इसके बाद में इन्होंने district consumer forum में पहुंचा, Jyoti Devi Jyoti Devi पहुंची तो उन्होंने पांच लाख का कंपनसेशन लगाया medical negligence के लिए, है ना, चिकित्सीय लापरवाही के लिए। बाद में जब हॉस्पिटल था वह स्टेट कंज्यूमर पहुंचा तो स्टेट कंज्यूमर ने उस मुआवजा के राशि को एक लाख कर दिया। बाद में तो इन्होंने ज्योति ने पहुंचा फिर national consumer dispute redressal commission यानी नेशनल consumer court में, तो उन्होंने इसको दो लाख कर दिया और बताया कि चूंकि Eggshell skull rule यहां लागू होता है इसलिए दो लाख किया जाता है। क्लियर। बाद में जब Supreme Court पहुंचे, ज्योति Supreme Court पहुंची तो Supreme Court ने बोला कि यह Eggshell skull rule लागू यहां नहीं होता, लेकिन चूंकि यह ज्योति बहुत पेन सफर किया, पांच साल तक इन्होंने यह पेन एक दर्द झेला है, इसीलिए इनको district consumer court का जो पांच लाख मुआवजा है वही दिया जाएगा। ये केस है। क्लियर। तो ये रहा, ये दो जस्टिस थे जिन्होंने केस किया, तो Eggshell skull rule समझ गए। दूसरा क्या था? दूसरा है supersonic missile assisted release of torpedo system यानी SMART System.
क्लियर। अब यह यहाँ पे दो है, एक तो है सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड, यानी यह मिसाइल के द्वारा सहायता प्राप्त टॉर्पीडो जो कि मिसाइल के कारण यह सुपरसोनिक स्पीड से चलता है। सुपरसोनिक स्पीड होता है जब एक माइक से लेके पांच माइक तक के स्पीड को सुपरसोनिक स्पीड बोलते हैं। अब माइक क्या होता है? माइक होता है हवा में जो है ना साउंड का वेलोसिटी होता है, उसको एक माइक बोलते हैं। अगर पांच से ज़्यादा हो गया तो उसको हाइपरसोनिक बोलते हैं। क्लियर। अगर एक से कम हो गया इसको सोनिक में करते हैं, यानी एक से कम हो गया तो सबसोनिक, एक से पांच सुपरसोनिक, पांच से ज्यादा हाइपरसोनिक। क्लियर। या कहाँ टेस्ट किया गया? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो उड़ीसा में है, आइलैंड पे किया गया टेस्ट। और यह क्या है? नेक्स्ट जनरेशन का मिसाइल बेस्ड, अभी देखें मिसाइल से यह स्पीड पकड़ता, light weight torpedo delivery system है जो टॉर्पेडो को डिलीवर करेगा। क्लियर। अब ये टॉर्पेडो क्या है? देखिए टॉर्पेडो क्या है, एक तरह का या मिसाइल होता है या बम भी हो सकता है जो कि अंडर वाटर फायर किए जाते हैं, यानी पानी के नीचे फायर किए जाते हैं और एक सर्टेन डिस्टेंस तक ये ट्रैवल भी करते हैं। या self-propelled weapons होते हैं जो अंडर वाटर करते हैं, समुद्र के नीचे किसी को मारना, कोई सीप है उसको नीचे मारना तो टॉर्पेडो से मारा जाता है। 2010 में डीआरडीओ ने सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को डेवलप करने वाला प्रोजेक्ट किया। 2010 में सबसे पहले यानी टॉर्पीडो को डेवलप करने वाला प्रोजेक्ट शुरू हुआ और आज हमारे पास कई तरह के टॉर्पीडो है। क्लियर। अब यह SMART System क्या है, अभी तो समझ गए होंगे SMART System क्या है, नेक्स्ट जनरेशन है। क्यों? क्योंकि मिसाइल बेस्ड है, लाइट वेट है यानी हल्का वजन है, और एक टॉर्पेडो डिलीवरी सिस्टम है, यानी एक, एक डिलीवरी सिस्टम है जो टॉर्पेडो को इतने स्पीड से पानी के नीचे तक वह भेज सकता है। क्लियर। यह SMART एक मैकेनिज्म है जो कि टॉर्पीडो को सुपरसोनिक स्पीड से मिसाइल सिस्टम से भेजा जाएगा, मॉडिफिकेशन, जिसको द्वारा टॉर्पीडो में संशोधन के साथ सुपरसोनिक मिसाइल प्रणाली से लॉन्च किया जाता है, भेजा जाता है। क्लियर। ये रहा SMART एरा टॉर्पेडो जो अंदर से इसको भेजे जाते हैं, इस तरह का टेस्ट किया गया है। तो ये दोनों आप समझ गए, Eggshell skull rule क्या होता है और SMART Torpedo system क्या है। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा और इसको भी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कोई कमेंट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.